ओम नमो भगवति वासुदेवाई नमस्कार दोस्तों मैं हुरिचा सिन्हा और मेरे चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज है भादरपद माह के पुर्णिमाति थी और आज से ही पित्रपक्ष प्रारंब हो रहे हैं आज के इस शबह अफसर पर हम सुनेंगे गीता का सब्तमध्याई दोस्तों पित्रदोष से मुक्ति पाने के लिए शाध पक्ष को सबसे अच्छा समय माना जाता है शाध में धूपदान, तरपन, पिंडदान और ब्रामन भोज से पित्रों को त्रिप्ति मिलती है अगर आप शाध या पित्रदोष के शांती नहीं करा पा रहे हैं भागवत गीता के पाठ से भी पित्रदोष से मुक्ति पाई जा सकती है गीता का वह ग्यान जो भगवान श्रे क्रिश्ने ने अर्जुन को कुरुशेत्र के मैदान में दिया था गीता का साथवा अध्याई पित्रदोष से जुड़ा है शाधरपक्ष में गीता के साथवे अध्याई का पाठ किया जाता है इस अध्याई का नाम है ग्यान विज्ञान योग तो पित्र पक्ष के सोलह दिनों में गीता के साथवे अध्याई का अधिक से अधिक बाट श्रवन अवश्य करें गीता के साथवे अध्याई का महात्म में बताते हुए स्वेम भगवान शिव कहते हैं हे पार्वती अब मैं साथवे अंध्याई का महात्म्य बताता हूँ जिसे सुनकर कानों में अम्रित राशी भर जाती है पाटली पुत्र नामक एक दुर्गम राज्य है जिसका गौपुर बहुत उचा है उस नगर में शंकु कर्ण नामक एक ब्रामन रहता था उसने वैश्य व्रिती का आश्रे लेकर बहुत धन कमाया किन्तों ना तो कभी पित्रों का तरपन किया और नहीं देवताओं का पूजन ही किया वह धनोपारजन में ततपर हो राजाओं को ही भोज दिया करता था एक समय की बात है उस ब्रामन ने अपना चौथा विवाह करने के लिए हो गए कि मनी मंत्र और ओश्दी आदी से भी उसकी शरीर की रक्षा ना की जा सकी ततपश्चात कुछी शनों में उसके प्राण पखेरू उड़ गया और वह प्रेथ पन गया फिर बहुत समय के बाद वह प्रेथ सरपियोनी में उत्पन हुआ उसका चित धन की वासना से प कि योनी से पिडित होकर पिता ने एक दिन स्वपन में अपने पुत्रों के समक्ष आकर अपना मनोभाव बताया तब उसके पुत्रों ने सवेरे उठकर पड़े ही विसमे से एक दूसरे से स्वपन की बात कही उनमें से मचला पुत्र कुदाल हाथ में लिए घर से निकला जहां उसके पिता सर्पियोनी धारन करके रहती थे उस स्थान पर गया यद पि उसे धन के स्थान का ठीक ठीक पता नहीं था तो भी उसने चिन्हों से उसका ठीक निश्य कर लिया और लोभ पुद्धी से वहां पहुँचकर बाबी की खोदाई आरंब की तब बाबी से आपका पुत्र हूं मेरा नाव शेव है मैं रात्री में देखे हुए सबन से विस्मित होकर यहां एक सूवर्ण लेने की कौतुक से आया हूं पुत्र की ये वहाने सुनकर वह साब हस्ता हुआ उच्छ स्वर से इस प्रकार स्पष्ट वचन बोला यदि तु मेरा पुत्र ह तो मुझे शिक्र ही बंधन से मुक्त कर मैं अपनी पूर्वजनम के गड़े हुए धन के लिए ही सरपियोनी में उत्तपन हुआ हूं पुत्र बोला पिता जी आपकी मुक्ती कैसे होगी इसका उपाए मुझे बताईए क्योंकि मैं इस रात में सब लोगों को छोड़कर अध्याई ही प्राणियों के जरा मृत्यू आदी दुखों को धूर करने वाला है पुत्र मेरे श्राद के दिन गीता के सप्तम अध्याई का पाठ करने वाले ब्रामन को शद्धा पूर्वक भोजन कराओ इसे नी संदे ही मेरी मुक्ती हो जाएगी वच्स अपनी शक्ती के अनुसार पूर्ण शद्धा के साथ निर्वयसी और वेद विद्या में प्रवीन अन्य ब्रामनों को भी भोजन कराना सर्प यूनी में पड़े अपने पिता के ये वचन सुनकर सभी पुत्रों ने उनकी आग्यानुसार तथा इससे भी अधिक किया तब शंकू करने ने अ धर्म में लगी हुई थी इसलिए उन्होंने बावली कुवा पोक्रा यग्य और देव मंद्रों के लिए उस धन का उप्यों किया और अनिशाला भी बनवाए ततपश्चात साथवी अध्याई का सदा जब करती हुए उन्होंने मोक्ष प्राप्त किया हे पारवती यह तु श्री भगवान बोले हे पार्थ मुझ में अनन्य प्रेम से आसत्त हुए मनवाले और अनन्य भाव से मेरे परायन होकर योग में लगा हुआ मुझको संपून विभूती बल एश्वर आदी गुनों से युक्त सबका आत्म रूप जिस प्रकार श्रंशे रहे जानेगा उसक मेरे लिए इस विज्ञान सहित तत्व ज्यान को संपूनता से कहूंगा कि जिसको सुनकर संसार में फिर कुछ भी जानने योग शेश नहीं रह जाता हजारों मनुश्यों में कोई एक मेरे प्राप्ति के लिए यतन करता है और उन यतन करने वाले योगियों में भी कोई है पुरुष मेरे परायन हुआ मुझको तत्वसी जानता है प्रित्वी जल तेज वायू तथा आकाश और मन बुद्धी एवं अहंकार ऐसे यह आठ प्रकार से विभक्त हुए मेरी प्रकृति हैं यह आठ तो अपरा है अर्थात मेरी जड़ प्रकृति हैं और हे महाबाहु इससे दूसरी को मेरी जीव रुपापरा अर्थात चेतन प्रकृति जान की जिससे यह संपून जगत धारन किया जाता है हे अर्जुन तू ऐसा समझ कि संपून भूत इवं दोनों प्रकृतियों से उत्पन होने वाले हैं और मैं संपून जगत की उत्पति इवं प्रलय र मुझे में ही गुथा हुआ है हे अर्जुन जल में मैं रस हूँ चंद्रमा और सुर्य में प्रकाश हूँ संपून वेदों में प्रणव मैं ही हूँ अकाश में शब्द और पुर्ष्टों में पुरुषत्व मैं हूँ पृत्वी में पवित्र गंध और अगनी में मैं तेज हूँ संपून भूतों में मैं जीव हूँ अर्थाद जिससे वे जीते हैं वह तत्व मैं हूँ तथा तपस्वियों में तप मैं हूँ हे अर्जुन तु संपून भूतों का सनातन बीच यानी कारण मुझे ही जान मैं बुद्धिमानों में बुद्धी और तेजस्वियों का तेज हूँ हे भरत्ष्रेष्ट आसक्ति और कामनाओं से रहित बलवालों का बल अर्थात सामर्थे मैं हूँ और सब भूतों में धर्म के अनुकूल अर्थात शास्त्र के अनुकूल काम मैं हूँ और जो भी सत्व गुण से उत्पन होने वाले भाव हैं उन सब को तु मेरे से ही होने वाले हैं ऐसा जान परन्तु वास्तों में उनमें मैं और वे मुझ में नहीं है गुणों के कारे रूप इन तीनों प्रकार के भावों से यह सारा संसार मोहित हो रहा है इसलिए इन तीनों गुणों से परे मुझ अविनाशी को वह तत्व से ही नहीं जानता यह अलोकिक अर्थात अती अद्भुत त्री गुणमई मेरी माया बड़ी दुस्तर है परन्तु जो पुरुष केवल मुझ को ही निरंतर भचते हैं वह इस माया को उलंखन कर जाते हैं अर्थात संसार से तर जाते हैं माया के द्वारा हरे हुए ग्यान वाले और आसुरी सोभाव को धारन किये हुए तथा मनुश्यों में नीच और दुशत कर्म करने वाले मुझ लोग मुझे नहीं भचते हे भरतवन्शियों में श्रेश्ट अर्जुन उत्तम कर्म वाले अर्थार्थी आर्थ जिग्यासू और ग्यानी ऐसे चार प्रकार के भचत जन मुझे भचते हैं उनमें भी नित्य मुझ में एकी भाव से इस्थिर हुआ अनन्य प्रेम भक्ती भाव वाला ग्यानी भक्त अ सहित मेरे भजन के लिए समय लगाने वाले होने से उत्तम है परन्तु ज्यानी तो साक्षात मेरा स्वरूप ही है ऐसा मेरा मत है क्योंकि वह मदगत मन पुद्धी वाला ग्यानी भक्त अति उत्तम गति स्वरूप मुझ में ही अच्छी प्रकार इस्थिर है बहुत जन्मों क की कामना द्वारा जिनका ग्यान हरा जा चुका है वे लोग अपने सोभाव से प्रेरित होकर उस उस नियम को धारण करके अन्य देवताओं को भचते हैं अर्थात पूझते हैं जो जो सकाम भक्त जिस जिस देवता के स्वरूप को श्रद्धा से पूझना चाहता है उस उस भक्त की श्रद्धा को मैं उसी देवता के प्रति इस्थर करता हूं वह पुरुष उस श्रद्धा से युक्त होकर उस देवता का पूझन करता है और उस देवता से मेरे द्वारा ही विधान किये हुए उन एक्षित भोगों को नी संदे प्राप्त करता है परंतु उन अल् प्राप्त होते हैं पुद्धी हीन पुरुष मेरे अनुत्तम और विनाशी परम भाव को न जानते हुए मन इंद्रियों से परे मुझे सच्चिता नंद घंपरमातमा को मनुष्य की भाति जानकर व्यप्ति के भाव को प्राप्त हुआ मानते हैं अपनी योग माया से छेपा ह हुआ मैं सबके प्रत्यक्ष नहीं होता इसलिए यह अग्यानी जन समुदाय मुझे जन्म रहित और विनाशी परमातमा को तत्व से नहीं जानता है मुझे को जन्म ने मरने वाला समझता है है अर्जुन पूर्व में व्यतित हुए और वर्तमान में इस्थित तथा आगे ह होने वाले सब भूतों को मैं जानता हूं परन्तु मुझको कोई भी श्रधा भक्ती रहित पुरुष नहीं जानता है भरत्वन्षी अर्जुन संसार में एक्षा और द्वेश से उत्पन हुआ सुख दुखादी द्वंद रूप मोह से संपून प्राणी अधी अज्यानता को प्राप्त हो रहे हैं श्रेश्ट कर्मों का आचरण करने वाला जिन पुर्षों का पाप नश्ट हो गया है वे राग द्वेशादी जनित द्वंद रूप मोह से मुक्त और रित्रण निश्य वाले पुरुष मुझको भशते हैं जो मेरे शरण होकर जरा और मरंड से ब्रह्म को तथा संपून अध्यात्म को और संपून कर्म को जानते हैं जो पुरुष अधी भूद और अधी दैव के सहित तथा अधी यग्य के सहित मुझे अंतकाल में भी जानते हैं वे युक्त चितवाले पुरुष मुझको ही जानते हैं अर्थात मुझको ही प्राप् साथ्वा अध्याई पून हुआ ओम नमो भगवती वासुदेवाएं